एक लॉयर के वाइफ का एक टीनेजर के साथ अफेर हो जाता है। लॉयर कोई बात पता चली पर उसका भी अफेर चल रहा था। मूवी में ट्विस्ट आने के बाद आगे क्या होगा कि हम एक्स्प्लेशन में जानेंगे। हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको लॉयर्स वाइफ एक कोरियन मूवी एक्स्प्लेशन करने वाला हूँ। अगर आपको वीडियो अच्प्लेशन लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा। बिना किसी देखे के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं। एक टीनेजर उसका पीछा कर रहा था। अचानक से वो रस्ते से गिर जाती है। ये टीनेजर ने नोटिस किया और वहाँ से चला गया। आज उसकी मदर इनला उसके बेटे का खैल रख रही थी। जब उन्होंने मदर इनला को घर पर छोड़ा तो उसका बेटा उसे पूछता है। क्या ग्रैंड मा को पता है कि मैं अडप्टेड हूँ। ग्रैंड मा को अफकोस पता था। यून गहती है तुम्हें कोई भी इम्बेरस होने की जरुवत नहीं है। तुम मेरे बेटे हो और इस बात से प्राउड रहो। इसके बाद रात में यंग यून के जगा पर किसी और लड़की के पास आया। वो फिर घर पर आता है शौर वेगर लेता है। घर पर हम देखते हैं कि उसके बेटे के साथ उसकी बॉर्णिंग बहुत अच्छी है। आज राते तीनों साथ ही सो गए। यंग यून से कहता ह कल मेरे फादर मेंडल हॉस्पिटल से निकलने वाले हैं प्लीज उन्हें पिक अप कर लेना। यून ने कल अपने फादर इनलो को पिक अप किया। फादर इनलो कहता है घर जाने से पहले क्यों न हम बेर लें। फादर इनलो को बहुत सारे हेल प्रॉलम थे पर फिर भी इस्टन जब उसे क्वेशन करती है तो थोड़ा सा डर गया और यहां से चला जाता है। घर पर यून का बेटा उसे कहता है कि मैं अडॉप्टेड हूँ इस वज़े से सारे बच्चे मुझे चिडाते है। यून ने उसे कहा है कि डिलेवरी के वक्त मदर को तकलीफ होती है उसी दरीके से जब उसका बेटा उसके लाइफ में आया था तो उसे बहुत खुश हुई थी। उसका हार्ट अपने बेटे के लिए एक करता है। उसे बहुत प्यार करती है। वो कभी भी उसे अलग नहीं समझती है। आज राद यून और यंग इंटिमेट हो गए। यू उनने नोटिस किया कि वो लटका और उसके फादर ये दोनों हमेशा जगरते रहते हैं। आज भी उन दोनों में बहुत बड़ी फाइट हुई थी। उस लटके को घर से निकलता दे। यून भी उसका पीछा करती है। वो डारेक लिक ठेटर में आया जहापर एडल मूवी चल रही थी। ठेटर में वो अकेला होता इस वज़े से मूवी चल नहीं रही थी पर यून ने भी वही तिकेट पाई किया। यंग का जिस लटकी के साथ अफेर चल रहा है। उसका नाम है किम। आज यंग फिर से किम के पास आया हुआ था। यंग उसे कहती है मुझे इस बात को इगनोर करती है। यून जीस टीनेजर लड़के की पीछे थी इसका नाम है शिन। शिन और यून ने मूवी देखी और इसके बाद यून उससे गहती है कि हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं। तुम मेरे सामने ही रहते हो। शिन ने फिर उसे लंज के लिए इ उनके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय है। इन सारी वज़े से ओ डिस्टर वो गया और वो बहुत सारा ट्रंक करता है। नेक सेर में हम देखते है कि केम को हॉस्पिटल में लेकर आया था। उसका अबोशन करवा लेता है। इसके बाद यून अपनी मदर और फादर को लेकर डॉक्टर के पास आया डॉक्टर उसके फादर को समझाते हैं कि अगर आपने लाइफस्टाइल चेंज नहीं की तो आपके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय है फादर इस बात को थोड़ा सा भी सिरेसली नहीं लेते हैं चेकप के बाद तुरन यह सब स्मोक कर रहे थ यंग हमेशा घर पर बहुत ही लेट आता है आज रात बेटा यून से बुझता है कि फादर अब तक घर क्यों नहीं आए क्या ओ जुट बोल रहे होंगे यून को इस बात पर बहुत जादा हसी आई पर फिर भी उसके मन में डाउट था तो जाकर ओ यंग को देख कर आती है पर फॉर्चुनेटली यंग अपने आफिस में ही है रात में यून अपने फ्रेंड के साथ बात कर रही थी वो बता रही थी कि मुझे लगा था कि शादी के बाद मैं बहुत ही सैटिसफाइट रहूंगे उसे लगता है कि जब वो अन्मैरिट थी तो उसके लाइफ में बह बहुत सारे माउंटन ट्रेकिंग क्या करती थी पर अब उसने डिसाइड क्या क्यों शिन के साथ जाएगी ट्रेकिंग करते होग शिन यून से गयता है थोड़े मंस में मैं हमेशा के लिए अमेरिका चले जाने वालों तब तक अगर तुम चाहो तो मेरे साथ अफेर कर सकती यून इस पर सिर्फ हस देती है उपर माउंटन पर चड़कर आराम कर रहे थे तब ही शिन ने यून को किस कर लिया इसे के साथ इनका फिर स्टार्ट हो गया था यंग कीम के साथ एंज़ा कर रहा था पर अचानक से उसके फादर की दबेद बहुत ही खराब हो गया उन्हों रात हो चुकी थी और दोनों एक दुसरे के आमने सामने आये यंग ने उस आदमी को टकरा दिया उसे बहुत ज्यादा चोट आ गई थी वो जल्दी से उसे अपने गाड़ी में डालता है और हस्पिटल में छोड़ दिया कीम को घर चुटने के बाद वो अपने फादर के प सामाने एक रहा दिख रहा था अपने फैमिली के साथ टाइम स्पेंट कर रहा था उसके साथ कुष है और उससे के साथ रहना चाहती है जब यंग और यून एक साथ अके ले थे तो यंग उसे कहता है तुमने सब कुछ चीज़े बहुत अच्छे से हैंडल की उसे बहुत अच्छा लगा वो उसके लिए बहुत थैंक्फूल था वो यून से भार तो करता है पर अपनी चीटिंग की आदत छोड़ नहीं पाता इसके बाद नेक सिन में यून और शि यून उसे हाग कहा पर वो इसे इग्नॉर कर देता है नेक सिन में शिन और यून ये यून के स्टूडियो में दोनों अकेले थे यून उसके साथ इंटिमेट होने वाली थी तभी शिन के फादर ने इन दोनों को पकड़ लिया शिन के फादर बहुत जादा गुसा थे वो यून को confront कर रहे थे तब ही शीन ने जाकर अपना हाथ कास से टकरा दिया उससे खुनाने लग गया था तो फादर उससे हस्पिटर लेकर जाते है घर पर यून जब अपने बेटे के साथ थे तो उसका बेटा कहता है अगर तुम मुझे नहीं पताती कि मैं अडोप्टेड हू तब ही सही होता यून ने कहा कि तुमसे कुछ भी छुपाना गलत होता और मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ अगले सीन में हम देखते है कि यंग की मदर अपने न्यू पार्टनर के साथ इस कंट्री को छोड़ कर जा रही थी उसे छोड़ने के लिए यंग की पूरी फ एक्चुल में उन्होंने शीन के पीछे एक प्राइविट डिरेक्ट्व लगाया था इस वज़े सुने पता चला था सारा एविडन्स उन्होंने दिखाया इस बात से यंग डिस्टब हो गया और शीन के फादर को यहां से निकल जाने के लिए कहता है वो रात में घर पर आ कर एक सुमसान बिल्डिंग पर लेकर आता है यह डिलिवरी मैन बहुत ही डिस्टब है यंग ने उस पर चार्जेस प्रेस किया थे इस वज़े जोसकी जॉब चली गई डिलिवरी मैन को पता था कि यंग और केम गाड़े में एक साथ क्या कर रहे थे यह उसकी अकेले की गल पहले नैशनल प्लेयर हुआ करता था वो अंडर करता है यह उसकी लाइफ यहां कैसे पोची और उसने भी सुसाइड कर ली अपने बेटे की डेड़ बॉड़ी को रिकगनाइस करने के लिए यून और यंग को बुलाय किया यह देखकर यह दोनों बहुत रोते है थोड़ा यह दोनों एक दूसरे को माफ नहीं कर सकते है इनमें बहुत बड़ी फाइट हुई फाइट करते करते यंग की वज़े से यून के हाथ पर चोट आके उसे हुस्पिटर लेकर आता है यून को उसने घर चोड़ दिया और कीम से मिलने के लिए उसके घर पर आया किम उससे कह उनको उसके बहुत जादा जरूरत थी उसके घर पर जाकर जबरदे सी डोर नौक करता है आज रात कीम किसी और के साथ थी इस बात से यंग को बहुत बुरा लगा उसे ब्रेक अप कर लेता है यून को भी किसी की जरूरत थी वो शेन को बुलाती है और यह दूनों इंटिम प्रेगनेंट है यह एक तरीक का मिरेकल था अब बहुत दिन बीच चुके थे यंग और यून यह दोनों अलग-अलग रह रह रहे थे यंग को जब पता चला कि यून प्रेगनेंट है तो उसके पास हो आता है कहता है प्लीज फिर से मेरे पास आजाओ यून उसे मना करती ह कहती है यह चाइल्ड तुम्हारा नहीं है यून ने कहा कि जब हमने अडॉप्शन किया था तो मैं उसे अपना ही बेटा मानता था मुझे तब भी कुछ भी फरक नहीं पड़ा था और अब भी नहीं पड़ेगा वो फिर से बुछता है कि प्लीज मेरे पास वापस आजाओ यून इस बार भी उसे मना कर देती है पहले अफेर तो यंग नहीं किया था उसे इन और करता था टाइम नहीं देता था उसकी नीर्ज को कम्प्रीट नहीं करता था तो इसी वज़े से यून ने उस पर छीट किया यही चीज वो फिर से रिपीट नहीं करना चाती वो अपन ने मुविस लेकर आते रहता हो तो ब्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुविस के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया